Hello friends, welcome back to my YouTube channel. I hope आप सभी लोग बढ़िया होंगे और डेली कुछ ना कुछ नया सीख रहे होंगे अपने काम को बेहतर बनाने के लिए, जिससे कि आप अपनी फील्ड्स में अपना बेस्ट दे पाएँ। तो इसी आशा के साथ इस वीडियो को भी स्टार्ट करते हैं और इस वीडियो का टॉपिक है standard operating parameter of water cooled chiller. तो इसमें हम WATER COOLED CHILLER से रिलेटेड जितने भी पैरामीटर्स होते हैं, उसकी S.O.P है, सब जानने वाले हैं कि किस तरीके से आप किसी चिलर के अंदर उसके पैरामीटर और उसकी रीडिंग को जान के उसके अंदर आने वाले फॉल्ट्स को सॉल्व कर सकते हैं, क्या-क्या उनके अंदर अलार्म्स आते हैं, उनसे रिलेटेड क्या-क्या प्रॉब्लम्स होती हैं, उन अलार्म के पीछे आने के कारण क्या हैं। तो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में डिटेल में जानेंगे। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, क्योंकि एक लंबा चार्ट है मेरे पास, बहुत सारी डिटेल हैं, बहुत सारे अलार्म हैं और उनके सॉल्यूशन हैं और उनसे रिलेटेड और बहुत सी चीज़ें हैं। और कंपेयर भी करेंगे कि एक जो WATER COOLED CHILLER है, क्या उसके पैरामीटर एयर कूल्ड चिलर के पैरामीटर से मिलते जुलते हैं, या जो फॉल्ट आपको WATER COOLED CHILLER में देखने को मिलता है सेम एज क्या एयर कूल्ड चिलर में भी ऐसे फॉल्ट्स आते हैं। तो ये सारी चीज़ें कंपेयर करके भी देखेंगे और वीडियो में बहुत कुछ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एक प्रेजेंटेशन बना रखी है जिसके अंदर मैंने एक S.O.P chart रखा हुआ है। तो ये जो चार्ट मैंने बनाया हुआ है ये कि एक चिलर को मैंने ध्यान में रखते हुए बनाया है, जो कि है 300 टी आर का चिलर, जो कि कॉमनली यूज़ होता है बहुत जगहों पे। तो जो ये चिलर के पैरामीटर्स हैं या रीडिंग आप इस चार्ट में देख रहे हैं, शायद और जो दूसरे चिलर होते हैं उसमें अलग हो सकते हैं, क्योंकि जो कैपेसिटी होती है चिलर्स की वो अलग-अलग होती हैं। क्योंकि अगर आप किसी का कंपैरिजन करते हैं, मान लीजिए आपने एक डोमेस्टिक लेवल का स्प्लिट एसी और विंडो एसी का कंपैरिजन इंडस्ट्रियल लेवल के चिलर के साथ, जो कि है 300 टी आर का, उसके साथ करते हैं, तो उसकी रीडिंग में आपको बहुत ज़्यादा अंतर देखने को मिल सकता है, ऑब्वियस सी बात है। तो जो ये रीडिंग्स हैं ये शायद बदल सकती हैं किसी भी चिलर की कैपेसिटी के हिसाब से, बट जो यहाँ पर आपको फॉल्ट और उसका जो एनालिसिस है वो सेम देखने को मिलेगा। और उससे रिलेटेड यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कंट्रोलिंग सिस्टम एक्टिव, यानी कि उससे रिलेटेड जो चिलर है उसके अंदर कौन से सिस्टम लगाए जाते हैं कि वो अपने आप इस फॉल्ट पे आने पे अपने आप को प्रोटेक्ट करे। तो ये सारी डिटेल इस वीडियो में देने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले। तो ऊपर की तरफ आप ये रो देख पा रहे हैं, पहले इसमें इसकी डिटेल जान लेते हैं। तो ऊपर आप देख पाएंगे, पाएंगे यहाँ पर फॉल्ट डिस्क्रिप्शन लिखा है। तो इस साइड पे जितने भी आप ये पॉइंट देख पा रहे हैं, यहाँ सारे अलार्म हैं जो कि चिलर के अंदर आते हैं या फॉल्ट हैं।
जो चिलर में आपको देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर एक लिस्ट बना रखी है मैंने जो कि दस पॉइंट की है, और उसी के आगे आप यहाँ देख देख पाएंगे इस कॉलम में मैंने लिख रखा है फॉल्ट एनालिसिस, यानी कि इससे रिलेटेड क्या कारण हो सकते हैं, इस फॉल्ट के या अलार्म के आने के क्या-क्या कारण हो सकते हैं, यहाँ पर लिखे हुए हैं, आप यहाँ सामने देख पा रहे होंगे। इसकी भी एक लंबी लिस्ट है। उसी के साथ उसके बगल में आप देखेंगे यहाँ पर कंट्रोलिंग सिस्टम एक्टिव। अब इसका मतलब क्या है, यानी कि आपके चिलर के अंदर ऐसा क्या सिस्टम होगा जो ऐसे अलार्म आते ही या ऐसे अलार्म आने पर अपने आप को प्रोटेक्ट करे, तो ये भी जानेंगे। उसके बाद उसकी लिमिट क्या है, यानी कि ये जो कंट्रोल सिस्टम एक्टिव होगा उसकी लिमिट क्या है, सीमा कौन सी है उसकी, वो भी जानेंगे। और अगर इस टाइम पे यानी कि इस अलार्म आने पे अगर आपका कंप्रेसर या यूनिट शट ऑफ या शट डाउन हो जाता है तो उसकी लिमिट क्या होगी, शट डाउन लिमिट क्या होगी, ये भी देखेंगे। उसके बाद यहाँ पर लास्ट कॉलम में है रेक्टिफिकेशन लेवल, यानी कि ये सब चीज़ें जो हो रही हैं आपके चिलर के अंदर, जो भी फॉल्ट देखने को मिल रहा है, अलार्म आ रहा है, उसको रेक्टिफाई कौन करेगा, या कंपनी से कोई आएगा या ऑपरेटर को ही ये करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैंने सारी डिटेल दे रखी है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं पहले पॉइंट के साथ, पहले फॉल्ट के साथ। तो पहला फॉल्ट है, अगर चिलर में आपको ये देखने को मिलता है हाई डिस्चार्ज अलार्म का, तो इसके पीछे क्या रीजंस हो सकते हैं, तो वो जानेंगे फॉल्ट एनालिसिस में। तो पहला पॉइंट है लो कंडेंसर वाटर फ्लो, यानी कि जो कंडेंसर है उसके अंदर जो पानी का फ्लो है, प्रेशर है, वो बहुत कम है, जिसके वजह से रेफ्रिजरेंट अपना हीट अच्छे से ट्रांसफ़र नहीं कर पा रहा है, जिसके वजह से आपके चिलर का जो डिस्चार्ज है वो बढ़ता रहेगा। दूसरा पॉइंट है हाई कंडेंसर वाटर टेम्परेचर, यानी कि जो कूलिंग टावर से पानी आ रहा है कंडेंसर की तरफ वो पहले से ही गर्म है। अगर वो पहले से ही गर्म रहेगा तो वो कैसे रेफ्रिजरेंट अपनी हीट को ट्रांसफ़र कर पाएगा वाटर के अंदर। तो इसी के इस कारण से भी आपका चिलर क्या हाई डिस्चार्ज का अलार्म शो करेगा। तीसरा पॉइंट है फाउलिंग इन कंडेंसर ट्यूब, यानी कि कंडेंसर ट्यूब के अंदर गंदगी का आ जाना। तो ये मेनली तो देखा नहीं जाता नॉर्मली, बट हाँ जो स्केलिंग का फॉर्मेशन है उसके वजह से आपको कंडेंसर ट्यूब में फॉलिंग देखने को मिल सकती है। तो इसका जो समाधान है वो डीस्केलिंग है, जो कि साल में छः महीने में करी जाती है। तो जो स्केल का फॉर्मेशन है वो एकदम से नहीं होता है, धीरे धीरे स्केल बनता है और उसके बाद कुछ टाइम के बाद वो प्रॉपर स्केल हो जाता है, यानी कि जो लाइमस्टोन है वो प्रॉपर बन जाता है, तब जाके जो फॉलिंग वाला कॉन्सेप्ट है वो देखने को मिलता है कंडेंसर ट्यूब के अंदर। तो इसका समाधान आपका डीस्केलिंग है। चौथा पॉइंट है एयर इन द सिस्टम. तो पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था chiller plant dos and do not में कि आपका जो कूलिंग टावर है उसमें आपको पानी का लेवल बार बार चेक करना होता है। अगर पानी का लेवल कूलिंग टावर में एकदम से गिर जाता है या पानी नहीं रहता है कूलिंग टावर में, तो सिस्टम में एयर आने का खतरा रहता है, क्योंकि आपका जो पंप है वो चलता रहता है और पंप क्या करेगा, अगर पानी नहीं है तो वो एयर को खींचेगा, जिसके वजह से क्या होगा, सिस्टम में एयर आ जाएगी। अगर सिस्टम में एयर आएगी तो रेफ्रिजरेंट हीट कैसे ट्रांसफ़र करेगा, क्योंकि रेफ्रिजरेंट को हीट ट्रांसफ़र करने के लिए पानी की ज़रूरत होती है। अगर सिस्टम में एयर आ जाएगी तो आपका जो चिलर है उसका डिस्चार्ज बढ़ता रहेगा, क्योंकि रेफ्रिजरेंट हीट अपनी ट्रांसफ़र नहीं कर पा रहा है किसी में।
तो ये चार पॉइंट हो सकते हैं कॉमनली और देखे भी जा सकते हैं किसी चिलर के अंदर, जिससे कि आप क्या कर सकते हैं, इस अलार्म से रिलेटेड चिलर को क्या कर सकते हैं, रेक्टिफाई कर सकते हैं इस अलार्म के रिलेटेड जितना भी अगर कोई फॉल्ट देखने को आपको मिलता है चिलर में तब। तो ये थे किस तरीके से हम उसको एनालिसिस करेंगे किसी फॉल्ट को। अब इसके बाद है तीसरे कॉलम में कंट्रोल सिस्टम एक्टिव, यानी कि अगर हाई डिस्चार्ज अलार्म आपके चिलर में देखने को मिलता है तो उससे रिलेटेड चिलर में कौन सा प्रोटेक्शन लगाया जाता है, यानी कि कैसे चिलर अपने आप को प्रोटेक्ट करेगा, क्योंकि 24 घंटे तो कोई इंसान वहाँ पर खड़ा नहीं रहता है। फिर भी तो चिलर के अंदर जो टेम्परेचर, प्रेशर या सेंसर के थ्रू कंट्रोलिंग सिस्टम लगाए जाते हैं, जो कि सेंस करके क्या करते हैं, कंप्रेसर को प्रोटेक्शन प्रदान करते हैं। तो इसमें क्या होगा, आपका कंप्रेसर शट डाउन हो जाएगा अगर हाई डिस्चार्ज चले जाता है तो कंप्रेसर क्या हो जाएगा, अपने आप ही बंद हो जाएगा। तो इसकी लिमिट क्या है, तो 130 से लेकर 160 PSIG तक आप इसको चला सकते हैं, यानी कि ये सीमा है, यहाँ तक आपका चिलर चल सकता है। बट शटडाउन लिमिट क्या है, यानी कि कब आपका कंप्रेसर शटडाउन होगा, तो 180 PSIG पर आके आपका कंप्रेसर अपने आप बंद हो जाएगा और ये वो प्रेशर है जहाँ पर आपका कंप्रेसर शटडाउन हो जाएगा, ये वो लिमिट है, ठीक है। इसके बाद इसको कौन रेक्टिफाई करेगा, ऑपरेटर भी कर सकता है इसको रेक्टिफाई। अगर ऑपरेटर से नहीं हो रहा है तो वो आगे कांटेक्ट भी कर सकता है कंपनी से, और कंपनी क्या करेगी, अपना टेक्नीशियन भेजेगी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। तो ये था पहला पॉइंट। अब एयर कूल्ड में ऐसा कुछ देखने को मिलता है, तो एयर कूल्ड में पहली बात सेल एंड ट्यूब टाइप का आपको कंडेंसर देखने को नहीं मिलता है। एयर कूल्ड में आपको जो कंडेंसर देखने को मिलेगा वो होता है आपका कॉल कॉयल एंड ट्यूब टाइप का। तो उसके अंदर सेकेंड रेफ्रिजरेंट या सेकेंड फ्लूइड नहीं होता है, वाटर होता ही नहीं उसमें। जो रेफ्रिजरेंट है अपनी हीट डायरेक्ट एटमॉस्फेयर में ट्रांसफ़र करता है। तो उसमें अगर आ, मैं कहूँ अगर ऐसा कोई हाई डिस्चार्ज से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम देखने को मिलती है तो वो उसकी कॉयल के गंदे होने की वजह से हो सकता है, या बाहर का जो टेम्परेचर है उसके बढ़ जाने से होता है, क्योंकि जो एयर कूल्ड होता है वो डायरेक्टली कांटेक्ट में होता है एयर के, तो जो बाहर का टेम्परेचर बढ़ेगा तो आपका चिलर का डिस्चार्ज भी बढ़ता रहेगा। तो ये था पहला पॉइंट जिसके थ्रू आप इस तरीके के फॉल्ट को एनालिसिस कर सकते हैं। आई होप आपको समझ में आ चुका होगा। अब चलते हैं सेकंड पॉइंट की तरफ। यहाँ पर दिया गया है लो सक्शन अलार्म। अगर इससे रिलेटेड कोई अलार्म आपको चिलर में देखने को मिलता है तो किस तरीके से तरीके से उसको रेक्टिफाई किया जाएगा, तो क्या-क्या कारण हो सकते हैं पहले उसको देख लेते हैं। तो पहला पॉइंट है low leaving evaporator water temperature, यानी कि जो आपका टेम्परेचर निकल रहा है evaporater से, सॉरी वाटर निकल रहा है, उसका टेम्परेचर बहुत कम है, यानी कि जो रेफ्रिजरेंट है क्या है, अपनी हीट ट्रांसफ़र तो कर रहा है और जो पानी का टेम्परेचर है वो बहुत कम है, यानी कि जो लोड है आपका आगे वो क्या है, बहुत कम एब्जॉर्ब कर रहा है हीट को।
यानी कि आपका लोड बहुत आगे कम लगा हुआ है, जिसके वजह से पानी अपनी ठंडक ज़्यादा ड्रॉप नहीं कर पा रहा है, जिसकी वजह से वही पानी घूम के वापस evaporator में आ रहा है। तो ये कारण हो सकता है लो सक्शन अलार्म का। सेकंड पॉइंट है इनसफिशिएंट रेफ्रिजरेंट, यानी कि आपके चिलर के अंदर जो रेफ्रिजरेंट की मात्रा है वो बहुत कम है, जिसके वजह से क्या हो रहा है, लो सक्शन अलार्म आपको देखने को मिल सकता है। तीसरा पॉइंट है लो evaporater वाटर फ्लो, यानी कि जो पानी का फ्लो है वो बहुत कम है चिलर के अंदर, जिसके वजह से लो सक्शन अलार्म आपको देखने को मिल सकता है। अब ये एयर कूल्ड में होता है या नहीं, तो एयर कूल्ड में शेल एंड ट्यूब टाइप का आपको evaporater देखने को मिलेगा, तो सेम उसमें भी आपको इन चीज़ इन जैसी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो इसके अंदर कंट्रोलिंग सिस्टम कौन सा एक्टिवेट होगा, तो कंप्रेसर शट डाउन हो जाएगा अपने आप ही। और कहाँ तक चलना चाहिए, thirty to forty P S I G तक आराम से ये सीमा है उसकी चलने की। उसके बाद ये जो शट डाउन लिमिट आप देख पा रहे हो twenty four P S I G, तो यहाँ पर आके इस कंडीशन में लो सक्शन अलार्म में कंप्रेसर शट डाउन हो जाएगा। तो इसको रेक्टिफाई कौन करेगा, ऑपरेटर से हो सके तो वो कर सकता है, अगर उससे नहीं होता है तो टेक्नीशियन बुलाया जा सकता है इस कंडीशन में। तीसरा पॉइंट आप देखेंगे low discharge super heat alarm. अगर इससे रिलेटेड चिलर में कोई अलार्म आता है तब क्या कंडीशन रहेंगी, तो पहला पॉइंट हो सकता है लो ऑयल टेम्परेचर, यानी कि ऑयल का जो टेम्परेचर है वो बहुत कम है, यानी कि आपका हीटर सही से काम नहीं कर रहा है, या आपका जो ऑयल का टेम्परेचर है वो बहुत कम होने की वजह से क्या दिखा रहा है, आपका low discharge super heat alarm दिखा रहा है। साथ ही साथ सेकंड पॉइंट हो सकता है लो कंडेंसर वाटर टेम्परेचर, यानी कि कंडेंसर के अंदर जो वाटर का टेम्परेचर है वो बहुत कम है, जिसकी वजह से क्या आपका लो डिस्चार्ज सुपर हीट का अलार्म शो होगा। अब ऐसे में कौन से कंट्रोल सिस्टम एक्टिवेट होना चाहिए, तो यूनिट शट ऑफ हो जानी चाहिए आपकी, यानी कि आपकी यूनिट बंद होना हो जानी चाहिए। तो सीमा कौन सी है कंट्रोलिंग की, तो अब अब 12 डिग्री फ़ारेनहाइट तक है, और उसके बाद कब यूनिट शट ऑफ होगी, शट ऑफ होने का जो कंडीशन है या सीमा है वो है 8 डिग्री फ़ारेनहाइट की। अब इसको रेक्टिफाई कौन करेगा, ऑपरेटर कर सकते हैं अगर हो सके तो, नहीं तो कंपनी से आप टेक्नीशियन को बुला सकते हैं। चौथा पॉइंट है एस पी पी आर, इसका मतलब है सिंगल फेस प्रिवेंटर। अगर आपके उसमें S P P R single phase preventer से रिलेटेड कोई अलार्म आता है तो क्या कंडीशन होनी चाहिए या क्या किस तरीके के रीज़न होंगे उसके पीछे के। तो पहला पॉइंट है लो वोल्टेज, यानी कि वोल्टेज बहुत कम है जिसकी वजह से ऐसा अलार्म देखने को मिल सकता है। हाई वोल्टेज है, वोल्टेज बहुत ज़्यादा है जिसकी वजह से ऐसा अलार्म देखने को मिल सकता है। सिंगल फेज़ है, फेस रिवर्स हो चुके हैं, या वोल्टेज क्या है अनबैलेंस है, जिसके वजह से आपको एस पी पी आर से रिलेटेड अलार्म देखने को मिल सकते हैं। तो कंट्रोल के सिस्टम के अंदर कौन सा कंट्रोल कंट्रोलिंग सिस्टम एक्टिवेट होगा, यूनिट अपने आप शट डाउन हो जाएगी। 415 वोल्ट तक का कंट्रोलिंग लिमिट है इसकी। उसके बाद 340 से नीचे आपका जो वो है सिस्टम एक्टिवेट हो जाएगा, यानी कि शट डाउन या शट ऑफ का सिस्टम एक्टिवेट होके यूनिट शट ऑफ हो जाएगी। उसके बाद रेक्टिफाई कौन करेगा, ऑपरेटर या कंपनी के थ्रू टेक्नीशियन भी आ सकता है।
पांचवा पॉइंट है dirty oil slash low ampere number start. तो इससे रिलेटेड अगर आपको अलार्म देखने को मिलता है तो क्या होगा? तो पहला पॉइंट है ऑयल फ़िल्टर ब्लॉक, यानी कि जो ऑयल का फ़िल्टर है वो ब्लॉक हो चुका है, जिसके वजह से आपको ऐसा अलार्म देखने को मिल रहा है चिलर में। सेकंड पॉइंट है अनलोड सोलेनॉइड वॉल फेल, यानी कि जो लोडिंग अनलोडिंग वाला, उसमें अनलोडिंग वाला जो सोलेनॉइड वॉल होता है वो फेल हो चुका है, जिसके वजह से ऐसा अलार्म देखने को मिल रहा है। थर्ड पॉइंट पॉइंट है डिस्प्ले एरर, यानी कि डिस्प्ले आपकी सही से काम नहीं कर रही है। चौथा पॉइंट है कॉन्टैक्टर कार्बनाइज, यानी कि आपका जो कॉन्टैक्टर है वो क्या हो चुके हैं, कार्बनाइज हो चुके हैं, उसमें कार्बन आ चुका है, जिसकी वजह से आपको डर्टी ऑयल या low ampere number start show हो रहा है अलार्म चिलर के अंदर। अब उससे रिलेटेड कंट्रोलिंग सिस्टम कौन सा एक्टिवेट होना चाहिए, कंप्रेसर शटडाउन हो, जा, हो जाना चाहिए। तो यहाँ पर दोनों में कोई सी भी लिमिट है, देखो यहाँ पर कोई लिमिट नहीं है, यानी कि आपका कंप्रेसर शटडाउन हो सकता है कभी भी, यहाँ पर कोई भी कंट्रोलिंग लिमिट और शटडाउन लिमिट नहीं है, तो इसको कंपनी रेक्टिफाई करेगी या उसका टेक्नीशियन रेक्टिफाई करेगा, सही करेगा। छठा पॉइंट है ऑयल डीपी अलार्म। तो इससे रिलेटेड क्या कंडीशन होगी या क्या रीज़न होंगे? तो पहला पॉइंट है condenser water temperature too low, यानी कि जो कंडेंसर का पानी है उसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा। या second point oil feed solenoid valve fail, यानी कि ऑयल को फीडिंग करने वाला जो सोलेनॉइड वॉल है वो सही से काम नहीं कर रहा है, जिसकी वजह से ऑयल डीपी अलार्म आपको देखने को मिल रहा है। तो इससे रिलेटेड कंट्रोलिंग सिस्टम क्या एक्टिवेट होना चाहिए, कंप्रेसर अपने आप शट डाउन होना चाहिए। तो इसमें कंट्रोलिंग जो लिमिट है वो कुछ नहीं है, और जो शट डाउन लिमिट है वो है आपकी 25 पी एस I जी, यानी कि इस कंडीशन में आके आपका कंप्रेसर शट डाउन हो जाएगा। इसको रेक्टिफाई कौन करेगा, ऑपरेटर भी कर सकता है, कंपनी से टेक्नीशियन भी आ सकता है। तो चलिए अब बढ़ते हैं आगे। तो आगे आते हैं हम सातवें पॉइंट में। तो यहाँ पर है नो evaporater वाटर फ्लो, यानी कि evaporater में पानी का जो फ्लो है वो नहीं दिखा रहा है, या ऐसा अलार्म आपको चिलर में देखने को मिल रहा है, तो उसमें क्या कंडीशंस हो सकती हैं, क्या रीजन्स हो सकते हैं। तो यहाँ पर पहला पॉइंट है लो चिल्ड वाटर फ्लो, यानी कि जो पानी का टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा कम है, जिसकी वजह से ऐसा अलार्म आपको देखने को मिल रहा है। सेकंड पॉइंट है चिल्ड वाटर पंप फेल, यानी कि जो चिल्ड वाटर है evaporator का जो पंप है पानी को सर्कुलेट करने वाला, वो सही से वर्क नहीं कर रहा है या बंद हो चुका है। तीसरा है वाटर फ्लो स्विच फेलियर, यानी कि जो वाटर फ्लो स्विच है, फ्लो स्विच क्या करता है, पानी को सेंस करता है, उसके फ्लो को सेंस करता है, तो वो फेल हो चुका है, वो सही से वर्क नहीं कर रहा है, तो उससे क्या होगा, आपको यहाँ पर नो evaporater वाटर फ्लो का अलार्म देखने को मिल सकता है। अब ये ऐसे में कंट्रोलिंग सिस्टम कौन सा एक्टिवेट होना चाहिए, यूनिट अपने आप बंद हो जानी चाहिए। अब वो कब होगी, अब वो यूनिट ऑफ कब होगी, जब आपका पंप और जो चिलर है वो आपस में इंटरलॉक होंगे। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपका पंप किसी वजह से काम करना बंद कर दे तो आपका चिलर अपने आप बंद हो जाना चाहिए साथ के साथ, जिससे कि आपको जो चिलर है वो डैमेज ना हो, उसमें कोई भी दिक्कत देखने को मिले ना बाद में। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ऐसे में क्या हो सकता है, तो वाटर लॉस हो सकता है, बहुत ज़्यादा पानी का क्या हो सकता है, रिसाव हो सकता है। तो इसको कौन वो करेगा रेक्टिफाई, ऑपरेटर या कंपनी।
आठवां पॉइंट है नो कंडेंसर वाटर फ्लो, यानी कि जैसे अभी मैंने evaporator में बताया था उसी तरह अगर कंडेंसर में आपको अलार्म देखने को मिलता है कि पानी का फ्लो नहीं हो रहा है तो उसके पीछे क्या रीजंस हो सकते हैं। तो पहला पॉइंट है लो कंडेंसर वाटर फ्लो, यानी कि पानी का जो फ्लो है वो बहुत कम है, जिसकी वजह से ऐसा अलार्म देखने को मिल रहा है। सेकंड पॉइंट है कंडेंसर वाटर पंप फेल, जैसे कि आपने ऊपर देखा था evaporator में कि कंडेंसर का जो वाटर पंप है वो चलना बंद हो चुका है, इसके वजह से ऐसा अलार्म देखने को मिलेगा। तीसरा पॉइंट है वाटर फ्लो स्विच फेल, यानी कि जैसे evaporator में फ्लो स्विच था वैसे ही इसमें भी फ्लो स्विच होता है, तो उसके काम ना करने से ऐसा अलार्म शो हो सकता है। तो ऐसे कंडीशन में क्या होना चाहिए, सिस्टम अपने आप बंद हो जाना चाहिए, और वो कब होगा, जब आपका पंप और चिलर इंटरलॉक होगा आपस में। और ये मैंने आपको बताया अभी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें भी आपको वाटर लॉस देखने को मिल सकता है। और उसके बाद आपको यहाँ देखेंगे रेक्टिफिकेशन लेवल, यानी कि कौन रेक्टिफाई करेगा इसको, ऑपरेटर या कंपनी। नौवां पॉइंट है फ्रीज प्रोटेक्ट। तो ऐसा अलार्म अगर आपको देखने को मिलता है चिलर के अंदर फ्रीज और प्रोटेक्ट का, तो उसके पीछे क्या रीजंस हो सकते हैं। तो पहला लो चिल्ड वाटर फ्लो, यानी कि आगे जो लोड है ये आपका चिलर जो अपनी हीट अच्छे से ट्रांसफ़र नहीं कर पाया, जिससे कि पानी ठंडा ही है आपका, जिसकी वजह से क्या पानी के ठंडे होने से क्या हो रहा है, चिलर का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा कम हो रहा है, उसके वजह से फ्रीज प्रोटेक्ट अलार्म आपको देखने को मिल सकता है। सेकंड पॉइंट है चिल्ड वाटर पंप फेल, यानी कि जो पानी चिलर के अंदर सर्कुलेट कराता है पंप, वो फेल्ड हो चुका है। थर्ड पॉइंट है एंटी फ्रीज सेंसर डैमेज, यानी कि जो चिलर के अंदर एंटी फ्रीज सेंसर होगा वो डैमेज हो चुका है, जिसकी वजह से आपको फ्रीज प्रोटेक्ट का अलार्म देखने को मिल सकता है चिलर के अंदर। ऐसे में क्या कंडीशन होनी चाहिए या कौन सा कंट्रोलिंग सिस्टम एक्टिवेट हो जाना चाहिए, यूनिट अपने आप शट ऑफ हो जानी चाहिए। कंडीशन कैसी है या लिमिट कौन सी है, अबव 43 डिग्री फ़ारेनहाइट, आप इसे कन्वर्ट करके देख लीजिएगा बाद में। और शट डाउन कब होगा या यूनिट शट ऑफ कब होगी, 39 डिग्री फ़ारेनहाइट पे। तो उसको रेक्टिफाई कौन करेगा, ऑपरेटर अगर हो सके, अगर नहीं होता है तो कंपनी से TECHNICIAN आ सकते हैं। दसवां पॉइंट है W Y E delta transfer failure. अब ऐसे कंडीशन में अगर ऐसा फेलियर आपको देखने को मिलता है, ऐसा अलार्म चिलर में देखने को मिलता है, तो उसके पीछे के रीज़न हो सकते हैं। पहला contactor failure, second cable burned out, यानी कि केबल आपकी जल चुकी है, कॉन्टैक्टर आपके काम नहीं कर रहे हैं, तो ऐसे में आपका यूनिट अपने आप ही शट डाउन हो जाएगा। अगर इलेक्ट्रिकल पार्ट से रिलेटेड कोई भी फॉल्ट होता है तो यूनिट अपने आप शट ऑफ हो जाना चाहिए। और ऐसे में कोई लिमिट नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर ऐसी कोई कंडीशन बनती है तो आपका यूनिट उसी टाइम शट डाउन या शट ऑफ हो जाना चाहिए। और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि चिलर में डैमेज के साथ साथ वहाँ पर आग लगने का ख़तरा भी हो सकता है, तो कंपनी के थ्रू रेक्टिफाई किया जा सकता है इसको। तो ये कुछ पॉइंट थे जिसके थ्रू मैंने आपको S.O.P बताई चिलर की, और इसमें बहुत सारे ये इंपॉर्टेंट पार्ट थे। तो जैसे कि मैंने बताया कि एयर कूल्ड में ऐसा ही पैरामीटर्स होते हैं या नहीं होते हैं, तो सेम आपको देखने को मिल सकते हैं। बस इसमें जो कंडेंसर था वो आपका शेल एंड ट्यूब टाइप का था, जबकि आपका एयर कूल्ड में कॉयल एंड ट्यूब टाइप का होता है। और बाकी आपको लगभग लगभग सेम ही एयर कूल्ड में भी देखने को मिल सकते हैं। तो ये था चिलर के S.O.P. से रिलेटेड चार्ट। आई होप आपको समझ में आ चुका होगा और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप किसी भी चिलर के अंदर फॉल्ट्स को समझना चाहते हैं, उसके पीछे के रीजंस को समझना चाहते हैं, तो यहाँ पर मैंने पूरी डिटेल डाली हुई है। अब बात आती है आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं। आप जाइएगा मेरे टेलीग्राम चैनल पे, वहाँ पर आपको ये इमेज या आपको ऐसे डायग्राम और भी मिल जाएंगे, वहाँ पर जाके आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इस वीडियो के, जाइए और ऐसी कई सारी आपको इमेजेस, डायग्राम और पीडीएफ देखने को मिल सकती हैं, आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं आराम से। तो आई होप आपको वीडियो समझ में आया होगा और मैं आपको बता पाया हूँ अच्छे से S.O.P. से रिलेटेड। तो अगर वीडियोस आपको अच्छे लगते हैं मेरे तो जाइए वीडियोस को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, अगर शेयर करना चाहते हैं तो शेयर भी कर दीजिएगा। अगर वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो कमेंट ज़रूर करिएगा। चैनल से नहीं जुड़े हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ सकते हैं और इसी तरीके की वीडियोस मैं डालता रहता हूँ इस चैनल पे और आगे भी आती रहेंगी, तो चैनल को जाके जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं इसी तरीके की इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।